यदि आप Hyundai की ही कार परीद नाटाते हैं और नई Centro और Grand I10 को बीच कम फ्यूज है तो हम आपके लिए New Centro और Grand I10 का complete detail comparison लेकर आए हैं तो आए जानते हैं इंजन, फीचर्स और कीमत के मामले में कौन है खास नमबर एक, डिजाइन के मामले में कौन है बेहतर Hyundai Centro 2018, Hyundai ने अपनी Oil New Centro को नई डिजाइन और फीचर्स के साथ पेश किया है लेकिन कमपनी ने इसके टॉल बॉयर लोग को बरकरार रखा है इसकी उचाई भी काफी बेहतरीन है इसमें ज्यादा हाइट वाले लोग भी आराम से बैठ सकते हैं कार के फ्रंट में कास्केडिंग ग्रिल, स्वेप्ट बैक हेड लैम, फॉग लैम्प, ब्लैक प्लास्टिक लैडिंग, नई डिजाइन के फॉग लैम्प और साथ ही नया आकरशक बंपर दिया गया है कार का साइड प्रोफाइल की बात करें तो इसमें बेल्ट लाइन प्रदान की गई है इसमें पुरानी सेंट्रों की तरह ही बड़े से विंड़ शिल्प दी गई है हुनड़ई ग्रेंड आई टेन, हुनड़ई ने इस कार को भी टॉल बॉय लुक दिया गया है कार का फ्रंट लोग काफी हद तक सेंट्रों से मिलता जुलता है ग्रेंड आई टेन के फ्रंट में कास्केडिंग ग्रिल, स्वेप्ट बैक हेड लैम्प, फॉग लैम्प, एली डी डी आर एल्स दिये गए है कार के साइड प्रोफाइल की बात करें तो इसके दरवाजे, रूप रेल और अलोय हुईल को ब्लैक लर से गारनिश किया गया है रियर में रूप माउंटेट स्पॉयलर, टेल लाइट क्लस्टर, कार के बंपर पर ब्लैक प्लास्टिक लैडिंग और राउंड रिफलेक्टर दिये गए है नमबर दो, फीचर्स में कौन है आगे हुंड़ाई सेंट्रो 2018, इस कार की सबसे खास फीचर इसमें दिया गया साथ इंच का इंपोटीन में सिस्टम जो इंड्रॉइड आटो और एपल कार प्ले, वाइस रिकोगनाईजेशन, मिरर लिंक को स्पोर्ट करता है पीछे के पैशेजर्स के लिए कार में रियरेसी वेंस दिये गए हैं कार का स्टी रिंग पर सारे कंट्रोल दिये गए हैं साथ ही रियर वेंड शिल्ब पर वाइपर दिया गया है इसके top variant में electronic adjustable turning indicator और ORVM दिये गए हैं खुनड़ाई grand i10, इस कार में भी 7 इंच का important main system है जो android auto और apple car play, voice recognition, mirror link जैसे latest features को sport करता है features के मामले में यहां car center को काफी पीछे छोड़ती है इसमें automatic climate control, engine start, stop button, smart key, rear race events, electronic edge stable turning indicator के साथ हो RVMs, steering mounted control और height edge stable driver seat दी गई है number 3, safety के मामले में कौन है बेहतर, Hyundai central 2018, safety के लिए car में driver seat air bags, ABS, EBD और rear parking sensor जैसे features ही है Hyundai grand i10, safety features के और पर इस car में dual front air bags है, साथ ही इस car में ABS, EBD भी है इसके top variant में central locking system, impact sensing auto door lock, rear parking sensor और camera जैसे features दिये गए है number 4, engine specification के मामले में कौन है बेहतर Hyundai central 2018, नई central में 1.1 liter का engine है जो और 60 BHP का power और 99 NM का torque produce करता है यह 5-speed gearbox transformation से less है, company का दावा है कि यह car 1 liter petrol में 20.3 km का mileage देगी Hyundai grand i10, इस car में 1.2 liter का engine है जो petrol और diesel दोनों ही option में available है इसका petrol engine 82 BHP का power और 113 NM का torque provide करने में सक्षम है वहीं diesel engine 74 BHP का power और 190 NM का torque generate करने में सक्षम है engine के performance के मामले में यह car central से काफी बेहतर है यह car petrol और diesel दोनों variant में available है इसलिए इस दोनों ही तरह के customers मिलेंगे यह 5 speed gearbox से less है इसके अलावा यह 4 speed automatic gearbox में भी available है इसका petrol manual variant का mileage 18.9 KMPL है डीजल में 24 KMPL और petrol automatic variant 16.95 KMPL का mileage provide करती है नमबर पांच कीमत के मामले में कौन है बेहतर Hyundai central 2018 इसकी दिली एक शोरूम कीमत 3.7 लाक रुपे है Hyundai Grand I10 इस कार के petrol variant की शुरूआती एक स्चोरूम कीमत 4.9 लाक रुपे है वहीं इस कार के टॉप मॉडल के डीजल लाक की कीमत 7.3 लाक रुपे है नमबर 6 हमारा opinion Hyundai central का लोग लंबे समय से इंटाजर कर रहे थे जो एक बजट कार है इसलिए अगर आप स्मूद ड्राइविंग और बेहतर हंडलिंग वाली बजट कार की सवारी करना चाहते हैं तो centro आपके लिए एक बेहतर कार साबित होगी वहीं अगर आप कम बजट में दमदार इंजन और centro से ज्यादा latest features वाली कार की सवारी करना चाहते हैं तो Hyundai Grand i10 आपके लिए एक अच्छा option साबित हो सकता है